हेलो सभी को मेरा नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। हम लोगों ने अभी तक बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर पढ़ लिया है, बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर। उसके बाद हम लोगों ने कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन और आर्किटेक्चर को ख़त्म किया था। उसके बाद हम लोगों ने डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम को भी ख़त्म कर लिया है, ठीक है। अब हम लोग सी प्लस पर पढ़ते हैं, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि हम लोग को डेटा स्ट्रक्चर पढ़ना या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ना है, ठीक है। क्योंकि अगर हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ेंगे तो इसके साथ नेटवर्किंग भी पढ़ना है, तो इसीलिए मैं सोच रहा हूं कि पहले मैं डेटा स्ट्रक्चर पढ़ाऊंगा, फिर ऑपरेटिंग सिस्टम पे जाएंगे, ठीक है। सो, उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आप लोगों का दुर्गा पूजा बहुत ही अच्छा गया होगा। ऐसे ही मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए और पढ़ते रहिए। हम लोग आज शुरू करने जा रहे हैं सी प्लस प्लस, जो कि हमारे आ, आ, जो भी एग्जाम होने वाले हैं KVS के या फिर नवोदय विद्यालय के या फिर दिल्ली सबऑर्डिनेट के या फिर हमारा हो जाता है आर्मी पब्लिक स्कूल, इन सारे एग्जामिनेशन में C plus plus in the syllabus syllabus में है, इसीलिए हम लोग सी प्लस प्लस पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। सी प्लस प्लस के बारे में आप लोग जानते हैं कि एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ये सी का अपग्रेडेड वर्जन है सी प्लस प्लस। क्योंकि सी में कुछ ड्रॉबैक्स थे इसीलिए हम लोग को क्या आना पड़ा, सी प्लस प्लस लाना पड़ा। होप आपको ये पता होगा, ठीक है। So before diving into that lesson, I would like to introduce myself. This is Rahi Kumar and I would like to welcome to the YouTube channel of Computer Education World, जहां पर आपको COMPUTER SCIENCE के TGT PGT एग्जामिनेशंस के सारे कोर्स मिलते हैं, ठीक है। तो बिना समय गवाए हम लोग अपना क्लास चालू करते हैं। ऑलराइट, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, आगे चले, ठीक है। तो देखिए सी प्लस है क्या आखिर? C plus plus is a cross platform language. तो देखिए क्रॉस प्लेटफॉर्म लैंग्वेज से क्या है कि अगर मेरा अगर मेरा अगर मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज है, ठीक है, अगर मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज पे है, अगर हम विंडोज पे कोई भी एप्लीकेशन एप्लीकेशन बना रहे हैं बाय यूजिंग सी प्लस प्लस, तो इससे क्या उम्मीद करते हैं हम सी प्लस प्लस से कि क्रॉस प्लेटफॉर्म हो। क्या मतलब कि अगर मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम लिनक्स भी हो जाए, अगर मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम लिनक्स भी हो जाए तो भी मेरा सी प्लस प्लस पर बनाया हुआ एप्लीकेशन काम करे। That is cross platform. Hope आपको समझ में आया होगा, ठीक है। आगे चलते हैं। तो आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आता है भैया कि सी प्लस प्लस को आखिर बनाया कैसे। आपका क्वेश्चन आएगा who has developed the C plus plus, तो आपका क्या आंसर होगा दोस्त? बाजार बाजार स्ट्रॉस्ट्रप। देखिए स्पेलिंग थोड़ा प्रोनाउंस करना थोड़ा डिफरेंट है, पर आपकी स्पेलिंग को समझ लीजिए, ठीक है। जैसा कि आपको मैंने बताया कि it is an extension of C language, तो सी लैंग्वेज में कुछ ड्रॉबैक था, इसीलिए हम लोग का C language C plus plus बनाया गया। होप समझ में आया होगा, ठीक है।
तो आखिर सी प्लस बनाया गया, इसमें ऐसा क्या एडवांटेज था जो कि सी में नहीं था? तो सी प्लस प्लस क्या है? ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड Programming लैंग्वेज है। आप लोग जानते होंगे कि जावा भी एक object object oriented programming language है और सी प्लस प्लस भी एक ऑब्जेक्ट Programming लैंग्वेज है। तो मैं आपको अगर ब्रीफ में बताऊँ दोस्तों कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड क्या है, तो दुनिया में हम लोग कुछ भी यूज कर रहे हैं। Suppose you are a man, like, ठीक है, आप एक मैन है या फिर वुमेन है या फिर बॉय है या गर्ल है, कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है। आपका कुछ एट्रीब्यूट है, ठीक है दोस्त, आपका कुछ एट्रीब्यूट है। तो हम लोग क्या है कि बॉय समझो एक ऑब्जेक्ट है, इसका बहुत सारा, इसका बहुत सारा इंस्टांस हो सकता है या एट्रीब्यूट हो सकता है। डीबीएस में हम लोग पढ़ा था कि एक एंटिटी होता है जो कि रियल लाइफ वर्ल्ड से आ, आ, क्या होता है, जुड़ा हुआ होता है, उसका बहुत सारा एट्रीब्यूट होता है। तो वही बात है कि अपने आप को एक आप एंटिटी मानो और आपका बहुत सारा एट्रीब्यूट हो सकता है। तो ये क्या है, सी प्लस प्लस ऑब्जेक्ट पर बेस्ड है, मतलब मेरा एक रियल लाइफ ऑब्जेक्ट है, उस पे हम लोग क्या काम कर पा रहे हैं, तो वो क्या है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। ठीक है, समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या बोलता है, सी प्लस प्लस इज पोर्टेबल. आपको मैंने पहले ही बता दिया पोर्टेबल के से क्या मतलब कि मेरा क्रॉस प्लेटफॉर्म होना चाहिए, कि अगर हम लोग एक एप्लीकेशन कहीं पर लिख रहे हैं using the C plus plus, तो वो एप्लीकेशन मेरा इस मशीन पे बनाया गया, ठीक है, इस मशीन पे हम लोगों ने कोड लिखा, तो ये वाला प्रोग्राम कहीं हम लोग पोर्ट करके ले गए भैया विदेश में, मेरा ये इंडिया में लिखा गया, हम लोग चाहें तो इसको अगर श्रीलंका में चलाना चाहें तो भैया श्रीलंका में भी तो चलना चाहिए, तभी तो हुआ कि मेरा क्रॉस प्लेटफॉर्म है और इंडिपेंडेंट है और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है और पोर्टेबल है। खूब समझ में आया होगा, ठीक है, आगे चलें, कोई दिक्कत नहीं, ऑल राइट। तो देखिए अगर हम लोग सी प्लस प्लस पढ़ते हैं तो सबसे पहले आ, सबके दिमाग में आता है कि आखिर ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसका बेसिक स्ट्रक्चर क्या होगा। देखिए मैंने ऐसे ही डिजाइन किया है इस कोर्स को ताकि हम लोग, हम लोग एक ऐसे लेवल में पढ़े ताकि हम लोग का क्वेश्चन सॉल्व हो सके, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि आप लोग ग्रेजुएट हो चुके हैं, आप लोग या तो बीसीए किए हैं या फिर बीटेक किए हुए हैं सी, सी एस से या आईटी से, तो आप लोग को बेसिक स्ट्रक्चर पता है किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का, पर हम लोग को ऐसे पढ़ना है ताकि हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर पाए। सो मैंने क्या किया है, मैंने एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने की कोशिश की है आखिर इस लैंग्वेज में होता है क्या है। ठीक है, स्टार्ट करें, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो देखिए, तो पहला लाइन है मेरा हैश इंक्लूड आईओएस स्ट्रीम। तो देखो भैया, हैश इंक्लूड हम लोग इसीलिए यूज करते हैं कि हमारा कुछ लाइब्रेरी है, ये क्या है, हेडर फाइल होता है। ये क्या होता है भैया, हेडर फाइल होता है। आप लोगों ने सी लैंग्वेज में भी पढ़ा होगा, दिस इज हेडर फाइल. तो मेरा किसी भी लैंग्वेज में, किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में ऐसा होता है कि मेरा कुछ एग्जिस्टिंग लाइब्रेरी होता है। एग्जिस्टिंग लाइब्रेरी बोलेगा क्या है भैया, एग्जिस्टिंग लाइब्रेरी बताइए सर। तो देखो एग्जिस्टिंग लाइब्रेरी होता है कि आप उस लाइब्रेरी को यूज करके आप उस पैकेज को यूज करके कुछ एग्जिस्टिंग काम करवा सकते हो, ठीक है। जैसे कि मेरा यहाँ पर है इनपुट आउटपुट स्ट्रीम, तो ये क्या है, मेरा कोई भी अगर कंप्यूटर लेते हो भैया, ये देखो मैंने हंसता हुआ कंप्यूटर बनाया, ठीक है, आप इसमें कुछ इनपुट कर रहे हो, कुछ आउटपुट ले रहे हो, लेते हो कि नहीं लेते हो। तो मेरा इनपुट के लिए, मेरा इनपुट के लिए कुछ तो एक स्टैंडर्ड फॉर्म होना चाहिए जो मेरा कंप्यूटर समझे, और कंप्यूटर समझ के हंसता हुआ चेहरा से एक आउटपुट दे जो हमको भी स्माइल कराए, तो ऐसा भी कुछ फॉर्मेट होना चाहिए। तो हम लोग का स्टैंडर्ड आउटपुट इनपुट के लिए, इनपुट और आउटपुट के लिए क्या यूज करते हैं, आईओएस स्ट्रीम। होप अब समझ में आया होगा आपको, ठीक है। देखिए एक आता यहाँ पर आपको ये लाइन यूज करना होता है, यूजिंग नेम स्पेस स्टैंडर्ड, ठीक है। इसके बारे में डिटेल हम लोग आगे जानेंगे। अगर आप इसको यूज नहीं करते हो तो आपको हर एक स्टेटमेंट, चाहे आप वो फंक्शन लिखते हो या कुछ भी लिखते हो, आपको स्टैंडर्ड और ये चार बिंदु लगाना पड़ेगा। तो आप बताओ, आप using name space standard use करना चाहते हो या नहीं करना चाहते हो? नहीं करना चाहोगे तो हमेशा आपको ये लगाना पड़ेगा। तो मेरा क्या रिकमेंडेशन है भैया, ये मत करो, ये कर लो, क्या कोई दिक्कत नहीं। अब देखो एग्जामिनेशन में अगर आपको ये नहीं दिया होगा तो दिमाग लगाना भैया, अगर ये नहीं दिया हुआ है तो हमको कोई भी फंक्शन या कुछ भी हम लोग लिख रहे हैं हमको ये ऐड करना ही पड़ेगा। ऑलराइट, होप समझ में आया होगा। तो देखो हम लोग का सी प्लस प्लस में जब हम लोग प्रोग्राम लिखते हैं then we start with the int main. Main मेरा मेन फंक्शन है, यहीं से मेरा काम चालू होता है। समझ में आया? मेन नाम से ही है मेन, तो यहाँ से काम चालू होता है। हम लोग कुछ भी फंक्शन लिखेंगे, कुछ भी काम करेंगे सी प्लस प्लस में, then we have to go into the main function first, then we will, then we will proceed. Alright, hope that is clear to all of you, right. तो हम लोग इंट मेन में गए, उसके बाद भैया बोले कि सी आउट, सी आउट क्यों यूज किया जाता है? कंसोल में। कंसोल से क्या मेरा मतलब कि मेरा मॉनिटर या कोई भी प्रोग्रामिंग कंसोल होता है कि आप अपना कुछ प्रोग्राम लिखते हो, आप एक इनपुट चाहते हो, भैया हमने कुछ लिखा है हमको दिखाओ कि हमने क्या लिखा है, तो हमने लिखा है हेलो वर्ल्ड और एक एक्सक्लेमेशन साइन के साथ। आप स्ट्रिंग को डबल कोटेशन से करते हो, आप लोग को ये बात पता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे सी आउट करते हो तो कंसोल में अगर आप प्रिंट करना चाहते हो कोई चीज तो आप सी प्लस प्लस में क्या लिखते हो, सी आउट, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं इंसर्शन ऑपरेटर। आपके एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन आ जाता है, आप वेरी इंपॉर्टेंट करके भैया आप नोट कर लो कि इंसर्शन ऑपरेटर दो, ये, ये दो सिंबल होता है, इसको इंसर्शन बोलते हैं। अगर हमको सी आउट करना पड़ेगा भैया, बाहर निकलना है तो बाहर निकल जाओ, ठीक है। ये क्या है, इंसर्शन, ठीक है। अब देखो रिटर्न जीरो क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पे इंट मेरा रिटर्न टाइप है इस फंक्शन का।
इस फ़ंक्शन से हमारा ये जो प्रोग्राम पूरा ये कहानी है, यहाँ से हम लोग रिटर्न ज़ीरो कर रहे हैं मतलब कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहे। ये सिंपली ये सिंपली क्या प्रिंट करेगा? हेलो वर्ल्ड ठीक है, समझ में आया? ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि अगर आप लोग using name space standard STD use नहीं करना चाहते हो then you have to include that STD और चार बिंदु, ठीक है? तो अगर आप यहाँ पे यूजिंग नेम स्पेस नहीं लिखते हो then you have to write it like STD उसके बाद चार बिंदु सी आउट हेलो वर्ल्ड ठीक है? समझ में आया? मैंने पहले ही क्लियर कर दिया था ये, ठीक है? आगे चलने कोई दिक्कत नहीं ऑलराइट अब देखो, अब हम लोग का क्या है कि हम लोग क्या चाहते हैं कि देखो देखो देखो, अगर A B C D E F ऐसे लिख दे रहे हैं, ठीक है? हम लोग एक लाइन में ही लिखते जा रहे हैं, कुछ भी कुछ भी नहीं है। अगर हम लोग चाहते हैं कि भैया ऐसा लिख के दिखाओ जी एच आई जे के फिर भैया ऐसा लिख के दिखाओ L M N O P Q मगर अगर आप यहाँ से लाइन चेंज करना चाहते हो then you have to use slash N या फिर आप यूज़ कर सकते हो इंडल दोनों यूज़ करो, आपके मर्ज़ी पे डिपेंड करता है आप क्या यूज़ करते हो। तो आप ये यूज़ करो या फिर ये यूज़ करो, दोनों से क्या होगा, आपका लाइन नीचे चल जाएगा। देखो जैसे अगर आपने लिखा सी आउट ए, अगर आपने ऐसे किया, उसके बाद सेमी कॉलन आप देते हो। जब हम लोग सेंटेंस के बारे में पढ़ेंगे तो हम लोग पढ़ेंगे कि आखिर हम लोग सेमी कॉलन क्यों ही देते हैं, ठीक है। अगर आपको प्रिंट करना है A B C D like this, तो आप क्या करोगे, ए लिखोगे, उसके बाद ये लिखोगे, या फिर आप लिखोगे इंडल, दोनों में से कुछ यूज करो, दैट इज योर चॉइस, ठीक है। आप फिर लिखोगे सी आउट इंसर्शन, फिर क्या लिखोगे, बी लिखोगे, फिर इसी तरह करते जाओगे। आपका इससे क्या होगा, आपका एक लाइन बदल जाएगा, मतलब ए के बाद बी यहां से यहां, डी यहां। समझ में आया? ठीक है, आगे चलते हैं। अब देखिए होता क्या है कि आप बहुत बड़े बड़े प्रोग्राम लिखते हैं, एक एप्लीकेशन को बनाने के लिए हम लोग को थाउजेंड्स ऑफ लाइन कोड्स लगता है। ऑलराइट, होप आपको ये पता होगा, आपने प्रोजेक्ट पे काम किया होगा या आप कर रहे होंगे, या फिर आपने अपने कॉलेज के दिनों में किसी भी प्रोजेक्ट पे जरूर से जरूर काम किया होगा, क्योंकि वहां पे मैंडेटरी होता है। ऑलराइट, तो आप हजार लाइन का कोड लिख रहे हो भैया, लो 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 लो, आप हजार लाइन का कोड लिख रहे हो, ठीक है। अगर आपका दोस्त, आप चार मेंबर का टीम बना के काम कर रहे हो, ठीक है, अगर आपने यहां से यहां तक काम किया, यहां से किसी और को बांटा है काम, अगर आप इसमें कुछ कमेंट कर दो कि आपने आखिर क्या किया है, तो आपके दोस्त को ये समझ में आएगा कि भैया मेरे दोस्त ने ये क्यों किया है, इसने कमेंट कर दिया है, अब मुझे क्या करना है, इसके बेसिस पर मैं डिसीजन लूंगा, तो सेकंड फ्रेंड उस पर डिसीजन लेगा, तो वहां पर यूज आएगा कमेंट।
या तो आप मल्टी लाइन कमेंट कर सकते हो ऑलराइट या फिर आप सिंगल लाइन कमेंट कर सकते हो। There are two types of comment आप अगर मल्टी लाइन करना चाहते हो तो कैसे करोगे? सिंगल लाइन करना चाहते हो तो कैसे करोगे? सिंगल लाइन के लिए आपको सिंपली दो स्लैश देना होता है। फॉरवर्ड स्लैश बैक स्लैश नहीं, बैक स्लैश इसको बोलते हैं, ये नहीं करना है, आपको फॉरवर्ड स्लैश करना है, या आपको मल्टीपल कमेंट करना है तो आपको ये देखो, ऐसे स्टार्ट करना है और ऐसे बंद करना है। मतलब अगर आप ऐसे स्टार्ट करते इसके पीछे कहानी लिखो और ऐसे बंद करो, ठीक है? अगर आपको सिंपल स्टेटमेंट लिखना है तो आप, जैसे आपने लिखा सी आउट दिस वन तो आप सिंपली यहाँ पर ऐसे करो, यहाँ पर अपना कुछ कहानी लिखो कि I have printed this one ठीक है? I have printed this तो आप दो फॉरवर्ड स्लैश करके इसको कमेंट कर सकते हो, ठीक है? आगे चले ऑल राइट सो हम लोगों ने अभी तक बेसिक स्ट्रक्चर जाना, कैसे कमेंट कर सकते हैं, इन सब के बारे में जाना। तो आपने बहुत बार देखा होगा कि प्रोग्रामिंग में वेरिएबल्स होते हैं। क्या होते हैं? वेरिएबल्स होते हैं। आप जानते हो बचपन से कि वेरिएबल्स, आप कोई भी एक कैरेक्टर एस ले लो, ये क्या है? वेरिएबल है। आप इसमें किसी भी टाइम में, या यहाँ पाँच अभी कर दो, दस कर दो, पंद्रह कर दो, आप किसी टाइम में एक वैल्यू इसमें असाइन कर सकते हो। एक साथ दो वैल्यू असाइन तो नहीं कर सकते हो, ठीक है? आपने पाँच असाइन कर दिया, x is a variable, alright. तो वेरिएबल कितने टाइप के होते हैं, that is important to know, ठीक है? तो हम लोग बेसिक टाइप जानते हैं। देखो, इंट होता है भैया, डबल होता है, केयर होता है, स्ट्रिंग होता है और बुल होता है। बुल में क्या होता है मेरा, यस या नो, मतलब बुलियन। बुलियन को ही शॉर्ट में हम लोगों ने बुल लिखा। बुल ही होता है सी प्लस प्लस में एक डेटा टाइप। इंट आप लोग समझ सकते हैं, जैसे पांच दस। डबल, डबल आप ले सकते हो 2.5, जिसको कि आप फ्लोट भी बोलते हो, पर हम लोग डबल यूज करते हैं, ठीक है। और केयर के बारे में आप लोग जानते हो, जैसे कि ए बी, ये सब केयर है। स्ट्रिंग क्या है, नंबर ऑफ वर्ड्स। आप स्ट्रिंग लिखे कि कंप्यूटर, कंप्यूटर इज लाइफ, तो आप लोगों ने ये एक स्ट्रिंग लिखा, ठीक है। होप समझ में आएगा। और देखो मैं एग्जांपल के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूं, ऑलराइट, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप एक इंट टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर करना चाहते हैं तो कैसे करोगे? बोलोगे सर मैं क्या करूंगा, मैं लिखूंगा आई एन टी इंट और मैं एक एक्स लूंगा, इसमें मैं फाइव असाइन कर दूंगा और मैं लगाऊंगा सेमीकॉलन। तो क्या हो गया, ये हो गया मेरा variable declare. Hope that is clear. समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है।
अब देखिए, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाता है, मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं। आपने अभी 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 के अभी आपने इंट माई नंबर एक वेरिएबल लिया, उसमें आपने पंद्रह असाइन किया, उसके अगले ही स्टेटमेंट में आपने माई नंबर में टेन असाइन कर दिया और आपने इसको प्रिंट करना चाहा, तो बताओ कि मेरा आंसर क्या होगा? क्या होगा आंसर? बोलोगे सर पहले तो पंद्रह असाइन किए थे, अब दस असाइन कर दिए, मेरे ख्याल से क्या होगा पता नहीं, थोड़ा कंफ्यूज कर गए हैं, आप बताइए। तो मेरा क्या आंसर होगा कि अगला स्टेटमेंट क्या एग्जीक्यूट हुआ कि my number equal to ten, तो क्या करेगा प्रिंट। अब नंबर मेरा चेंज होके क्या हो गया दस, तो मेरा आउटपुट क्या हो गया भैया दस। ठीक है, समझ में आया? आगे चले, आगे चले कि नहीं? ठीक है, देखो अब क्या होता है कि आप जो है एक इंट आपने x इक्वल टू नाइन किया, y इक्वल टू सिक्स किया, z इक्वल टू फाइव, आप ऐसे कर सकते हो। अगर आपको डिफरेंट नंबर असाइन करना है डिफरेंट वेरिएबल में, आप एक लाइन में कोमा डालो कर दो, नो टेंशन, कोई दिक्कत की बात नहीं। सी आउट करते हो आप, तीनों को जोड़ते हो तो आपका सिंपली नौ छह पंद्रह पांच बीस आंसर आ जाएगा वो। ठीक है, समझ में आया? आसान सी बातें हैं, जानते ही हैं आप लोग। ठीक है, देखो अब आइडेंटिफायर्स क्या होता है भैया, आइडेंटिफायर्स के बारे में जानना बहुत ही जरूरी है। बच्चे क्या करते हैं, इनको स्किप कर देते हैं, बोलते हैं अरे आसान है इसको छोड़ो। जब आप लोग डिफरेंट टाइप ऑफ लैंग्वेज पढ़ लेते हो, जैसे सी प्लस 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 पढ़ लेते हो, उसके बाद आप लोग एस पी डॉट नेट पढ़ लेते हो, जावा स्क्रिप्ट पढ़ लेते हो, तो सारे के सिंटेक्स आइडेंटिफायर्स को लिखने के तरीके अलग होते हैं। सो आप क्या होते हो, एक कैओस में फंस जाते हो, एग्जामिनेशन में कंफ्यूज कर जाते हो। तो you have to give the attention to this topic particularly. Alright, hope that is clear to all of you, right? तो शुरू करें, ठीक है। तो general rules for constructing names of variables, that is क्या, आइडेंटिफायर। हम लोग सी प्लस प्लस लैंग्वेज में एक वेरिएबल लिख रहे हैं, ठीक है ना, हम लोग वेरिएबल का नाम लिख रहे हैं, कुछ और लिख रहे हैं, सिंटेक्स लिख रहे हैं, तो उसमें क्या होता है कि कुछ टाइप होता है कि आप कैसे लिखते हो उसको, ठीक है, तो वो कैसे होता है उसको जानने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो क्या बोलता है, कोई भी मेरा आइडेंटिफायर होगा उसमें पहला पॉइंट क्या है कि उसमें लेटर हो सकता है। लेटर से आप समझते हो एबीसी हो सकता है, डिजिट हो सकता है, जीरो से नाइन तक डिजिट हो सकता है, या फिर एक याद रखो कि अंडर स्कोर हो सकता है। क्या हो सकता है भैया, अंडर स्कोर हो सकता है। ऑलराइट, चलो एक नाम में ये सब तो हो गया। आप बोलोगे सर नेम स्टार्ट कैसे होगा? तो या तो तुम नेम स्टार्ट लेटर से कर सकते हो या फिर या फिर अंडर स्कोर लगाओ, दोनों वैलिड है। क्या है? दोनों वैलिड है। देखो भैया, बोलोगे सर क्वेश्चन कैसे आएगा? देखो तो पूछेगा which of the following is valid identifier. आपका ऑप्शन रहेगा दे, देखो ऐसे स्टार ए बी सी, एक B C, underscore A B C, underscore one A B C. तो अगर आप इसको हटाओ, आपको ये तो तीन ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। आपसे पूछेगा वैलिड क्या है, तो स्टार तो होगा नहीं, सबसे पहले कट। सेकेंड है कि मेरा होना चाहिए अंडर स्कोर या लेटर से, ये तो भैया डिजिट है, दैट इज नॉट राइट. तो ये अंडर स्कोर से है, ये सही आंसर है, ठीक है, समझ में आया होगा। Names are case sensitive. Case sensitive क्या होता है? अगर आपका नाम मोहम्मद है, छोड़ो, आपका नाम अगर मोहम्मद है या फिर आपका नाम मोहन है, अगर आप कैपिटल से लिखते हो, कोई स्मॉल से लिखता है, तो दोनों डिफरेंट है। कैपिटल वाला अपना एक अलग आइडेंटिटी पजेस कर रहा है और स्मॉल वाला अपना एक आइडेंटिटी अलग पजेस कर रहा है। That means that is case sensitive. अगर आप माई वेरिएबल लिखते हैं, ठीक ना, या फिर स्मॉल में माई वेरिएबल लिखते हैं, तो दोनों क्या है, डिफरेंट है। क्योंकि यहाँ पर देखो इस कैपिटल भी है, यहाँ पर स्मॉल भी है, तो दोनों डिफरेंट है। एचटीएमएल नहीं है भैया, एचटीएमएल में केस सेंसिटिव नहीं होता। अगर वहां पर आप एचटीएमएल ऐसे लिख रहे हो या फिर एचटीएमएल ऐसे लिख रहे हो, दैट इज वैलिड, दोनों वैलिड है, दोनों में काम होगा, पर यहां पर ऐसा नहीं होगा। समझ में आया होगा। देखो क्या बोलता है, names can not contain white space. मैंने पहले ही बता दिया कि स्टार, हैश, एक्सक्लेमेशन, ये सब परसेंटेज परसेंटेज नहीं होगा, ठीक है। आप रिजर्व कीवर्ड्स यूज नहीं कर सकते हो, जैसे कि इंट या फिर स्विच या फिर फोर, ये सब मेरा कीवर्ड्स होता है, आप इसको नहीं यूज कर सकते हो एज ए वेरिएबल, ठीक है, ठीक है, समझ में आया। आगे चलते हैं। तो देखिए आप अगर कुछ ऐसा वैल्यू लेते हैं वेरिएबल का जो कि आप एक कांस्टेंट रखना चाहते हैं थ्रू आउट द प्रोग्राम, जैसे मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, पाई का वैल्यू होता है 3.14, ठीक है, 3.14 कभी चेंज नहीं होगा। अगर हम लोग 3.14 बार बार लिखते रहे ये तीन पॉइंट, सबसे पहला मेरा ये स्टोरेज लेगा अपना मेरा कंप्यूटर का, that is not good for a programming language, ठीक है। हम लोग अगर इसको एक छोटा सा वेरिएबल x में एज ए कांस्टेंट कर देते हैं तो हम लोग क्या करेंगे, हमेशा x यूज करेंगे। जब भी x यूज करेंगे तो मेरा क्या मतलब होगा कि मेरा मतलब होगा हम लोग 3.14 यूज कर रहे हैं, दैट इज कांस्टेंट। तो आप सी प्लस प्लस में एक कांस्टेंट कैसे डिक्लेयर कर सकते हो उसको देखो, क्योंकि एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। आप क्या करोगे, कॉन्स्ट कीवर्ड लिखोगे, C O N S T, alright. उसके बाद आप डेटा टाइप लिखोगे, आप क्या यूज करना चाहते हो, इंट यूज करना चाहते हो तो इंट लिखो। उसके बाद उस वेरिएबल को आप क्या नाम दे रहे हो वो लिखो, इक्वल टू टेन करो, ठीक है। तो ये क्या हो गया कि हमेशा अब माई नम में हमेशा टेन ही होगा, आप इसको चेंज नहीं करोगे। अगर आप कहीं भी प्रोग्राम में C out, C out my num कर रहे हो दोस्त, तो क्या होगा कि ये आउटपुट आपको देगा दस, ठीक है। ये कभी चेंज नहीं होगा कि अगर आप इसको, जैसे मैंने आपको पहले बताया था, क्या बताया था कि अगर आप simply int x equal to ten करते हो, अगर फिर x इक्वल टू ग्यारह लिख देते हो, अगर फिर सी आउट एक्स करते हो, तो आपका अब आउटपुट ग्यारह आएगा, दस नहीं आएगा। पर यहाँ पर ऐसा नहीं होता है, एक बार आपने कांस्टेंट कर दिया तो मतलब दस होगा भैया। अगर आप अगर इसमें दो असाइन करने चाहते हो तो क्या होगा, एरर आ जाएगा, assignment of read only variable my name, ठीक है, समझ में आया, ठीक है, आगे चले। ऑल राइट, देखिए अब क्या होता है किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लिखते क्यों है, क्योंकि हम लोग को एक यूजर इनपुट के द्वारा कुछ देना होता है, आउटपुट निकालना होता है। So it is not right to give the static values always, alright. So हम लोग क्या करेंगे, एक यूजर से कुछ इनपुट लेने का हमेशा कोशिश करेंगे ताकि हम लोग उसको प्रोसेस करके एक रिजल्ट निकाल पाए। That is, that is valid condition for any programming language, right. तो हम लोग उस इनपुट को कैसे लेते हैं सी प्लस प्लस में, उसको देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। हम लोगों ने पहले ही कर लिया कि सी आउट करेंगे, इंसर्शन ऑपरेटर करेंगे तो क्या आ जाएगा यार, आउटपुट आ जाएगा कंसोल में। अगर आपको कीबोर्ड से, अगर आपको कीबोर्ड से यूजर से इनपुट लेना है तो आप क्या करोगे, आप लिखोगे सी इन और आप लिखोगे एक्सट्रैक्ट ऑपरेटर और एक्स। तो क्या मतलब हो गया कि एक्स में भैया मेरा यूजर, मेरा यूजर एक्स का कुछ वैल्यू मांगेगा कंसोल पे, ठीक है। तो जो भी वैल्यू होगा यूजर देगा, यूजर जो वैल्यू देगा उसको हमको आउटपुट करना पड़ेगा। तो हम क्या लिखेंगे, योर नंबर इज. आप लोग एक अच्छा प्रोग्रामिंग लिखने के लिए कुछ अच्छा सेंटेंस यूज करते हैं, तो योर नंबर इज, आप फिर ये यूज करेंगे सी आउट का और क्या लिखेंगे एक्स। तो यहाँ पर अगर यूजर 10 यूजर इनपुट डाला होगा कंसोल पे तो ये मेरा 10 आउटपुट करेगा। समझ में आया? ठीक है, आगे चलें, ठीक है।
देखो, अगर हम लोग, देखो सी प्लस प्लस में क्या है, एक केयर मेरा है, केयर मेरा वैलिड है। अगर हम लोग इसका एक्सटेंडेड फॉर्म स्ट्रिंग यूज करना चाहते हैं तो हमको एक हेडर फाइल यूज करना पड़ेगा, दैट इज स्ट्रिंग। अगर आप स्ट्रिंग यूज करना चाहते हो in a C programming language, C plus plus programming language, आपको एक हेडर फाइल इंक्लूड पड़ेगा। क्या करेगा वो? स्ट्रिंग टाइप होगा। क्या होगा? स्ट्रिंग टाइप। अब आसान है, आप स्ट्रिंग लिखो, स्ट्रिंग का क्या वेरिएबल है, ग्रीटिंग लिखो, और आप क्या लिखो, हेलो लिखो। तो आपका अब इस ग्रीटिंग में भैया क्या चल गया, हेलो, और क्या टाइप है, स्ट्रिंग। अगर आपको स्ट्रिंग यूज करना है तो आपको header file hash include string use करना पड़ेगा। So simple, that is right, ठीक है। अब देखो सिंपल सी बात है, हम लोगों ने इंट पढ़ा था, इंट डेटा टाइप होता है फ्लोट, डबल, फ्लोट का ही आगे का वर्जन है डबल, बुलियन, केयर। तो इन सब का साइज भी कभी-कभी एग्जामिनेशन में पूछ लेता है, पर मैं आपको बताता हूं कि साइज जो है डिपेंड करता है मशीन पर, डिपेंड्स ऑन मशीन। मशीन से मेरा क्या मतलब है कि मेरा मशीन 32 बिट का हो सकता है या फिर 64 बिट का हो सकता है, राइट। तो उस पर डिपेंड करता है। पर जनरली क्या होता है मैं वो आपको बता देता हूं। इंट 4 बाइट का होता है, फ्लोट 4 बाइट का होता है, डबल 8 बाइट का होता है, boolean 1 byte and char 1 byte, right. ठीक है, सिंपल सी बात है, ज्यादा टेंशन नहीं, समय नहीं बर्बाद करेंगे, आगे बढ़ेंगे। अब देखिए हम लोग डिफरेंट टाइप के ऑपरेटर्स यूज करते हैं किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, वो कौन-कौन से होते हैं, we have to look into that, into this, right. तो क्या क्या होता है भैया अर्थमेटिक ऑपरेटर, तो क्या समझते हो कि प्लस माइनस इनटू, राइट, ये सब क्या हो गया, या फिर डिवाइड कर लो या फिर मॉडुलस निकाल लो, these all are the arithmetic operators, right. Assignment operator क्या होता है, जैसे इक्वल, ये सब क्या हो गया असाइनमेंट। कंपैरिजन ऑपरेटर हो गया greater than, uh, less than, greater than, ये सब कंपैरिजन। लॉजिकल हम लोग आगे पढ़ेंगे, लॉजिकल के बारे में, बिट वाइज के बारे में आगे पढ़ते हैं, ठीक है। इसको मैंने डिटेल में बताया, so we will look into this. देखो अर्थमेटिक में क्या हो जाएगा, अर्थमेटिक में हो जाएगा प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड करो यार, मॉड्यूलस निकालो, इंक्रीमेंट करो, डिक्रीमेंट करो, इन सब के बारे में हम लोग डिटेल में जानेंगे, ठीक है, क्योंकि इस पे क्वेश्चंस आते हैं। इस पे मैं एक प्रोग्रामिंग भी कराऊंगा ताकि आपको हमेशा जो आपके मन में कंफ्यूजन हो भैया वो दूर हो जाए, ठीक है। अब देखो आगे का मेरा कौन सा ऑपरेटर था, मेरा था assignment operator, equal plus equal, ये सब आप लोग एक बार ध्यान से देख लोगे, ठीक है। उसके बाद ये सब हो गया, ये हो गया लॉजिकल ऑपरेटर, ठीक है, होप समझ में आया होगा, ठीक है।
ठीक है ठीक है, ठीक ठीक। सो, आज का क्लास हम लोग यहीं तक रखते हैं। आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा, ये छोटी छोटी बातें हैं, आप लोगों को ये सब बता पता होनी चाहिए किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को सीखने से पहले। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी थे जो कि मैंने आपको बताया, ठीक है। इस पे जब एमसीक्यू सीरीज आएगा तो और आप बेहतर तरीके से इसके क्वेश्चन को कर पाएंगे। तो आज का क्लास यहीं तक रखते हैं, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। So thank you so much यार फॉर वाचिंग दिस वीडियो। अगर आप नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए computer education world को। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ चाहते हैं तो प्लीज ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम ग्रुप को। Please go to the Telegram channel, Telegram app and search computer education world official, वहां आपको मिल जाएगा। वहां पर हमसे बहुत सारे स्टूडेंट जुड़े हुए हैं जो कि अगर उनको कुछ परेशानी होता है तो वो डिस्कस करते हैं and they ask any questions, I reply there. मैं वहां पे डायरेक्टली इंटरेक्ट करता हूं आप लोगों से। So please you can ask any question related to this video and previous videos. अगर आप लोगों ने पहले का वीडियो नहीं देखा है तो उनको जाके देखिए ताकि आपके एग्जामिनेशंस अच्छे से निकले, क्योंकि आपके एग्जामिनेशंस के डेट, डेट जो है वो नजदीक आते जा रहे हैं, क्योंकि पेंडेमिक के कारण भी सारे एग्जाम समय पे हो रहे हैं। तो उम्मीद कीजिए आगे पीछे आपका एग्जाम हो ही जाएगा। तो आप पढ़ाई में ढिलाई मत कीजिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। फिर मिलते हैं दोस्त। Thank you so much, bye bye, take care.